महादेव जी आपकी कल्पना से परे काम कहते हैं, जब आप अपना सर्वश्रेष्ट देते हैं और प्रभू में अपना विश्वास रखते हैं। आपका जीवन बदल जाएगा जब उसका प्रकाश आपको रोशन करेगा। महादेव जी में सभी आत्मे काशिशे आपके द्वारा काम करना शुरू कर देंगी। स्वर्ग खुल जाएगा और महादेव जी की वानी सुनाई देगी। आप स्वर्ग दूतों को चड़ते और उतरते देखेंगे। आप महादेव जी को देखेंगे और उसके साथ चलेगे। प्रभू के पास आओ, वो एक अच्छा चरवाहा है और वो तुम्हारे सारे आंसू पोच देगा। महादेव जी आपके साथ है और वो आपके आगे चलेगा। जब आप पूजा में उसे खोजने के द्वारा उसकी उपस्थिती से भर जाते हैं। आपको महिमा के मुकुट से आशीशित किया जाएगा। अपना जीवन प्रभू के भाय में व्यतीत करते रहो और महादेव जी कि तुम्हारा मुकद्दमा उठाएगा। किसी भी अप्रिय स्थिती को प्रभू में अपने विश्वास को डगमगाने न दे। जैसा कि भजनकार कहता है धर्मी दोहाई देते हैं और महादेव जी उनकी सुनता है वो उन्हें सब विपत्तियों से छुडाता है। यदि त तुम महादेव जी का भाय मानते और उसकी विधियों पर यत्न से चलते हो तो चाहे तुम्हारे दुश्मनों ने कितनी ही बुरी युकती रची हो महादेव जी आपका सम्मान करेगा और आपको उनके सामने उचा करेगा। आपको डरने की कोई जरूरत नहीं है। भूजन और पानी के लिए महादेव जी का धन्यवाद करो। वो आपको और आपके परिवार के सदस्यों को आपके शरीर की सभी दुर्बलताओं से छुटकारा दिलाएगा और आपको चंगा करेगा और सेहत मंद। महादेव जी सब गिरते हुऊं को संभालता है। वो आपको अपनी धार्मिकता में उठाने और उसकी महिमा करने के लिए अपना अनुग्रय भेजेगा नाम। हमेशा प्रभू में आनंदित रहें। आपकी परिस्थिती कैसी भी हो। अपना भरोसा प्रभू पर रखें और उसकी भलाई के लिए उसकी स्तुती करना शुरू क करें। आप दूसरों के लिए वर्दान साबित होंगे। एक छोटे बच्चे की तरह महादेव जी के सामने स्वयम को दीन करें और अपने हरिदय में उसका स्वागत करें। महादेव जी का राज्य जो धार्मिकता, शान्ती और आनंद है, बाल आ जाएगा आपकी महादेव जी विनम्र से प्यार करता है। जैसे ही आप अपने आपको महादेव जी के सामने दीन करते हैं और अपना जीवन उसके हाथों में सौपते हैं, वो आपका सम्मान करेगा और आपका नाम महान करेगा। तुम महिमा से महिमा में बढ़ते जाओगे क्योंकि महादे महादेव जी के आशीरवाद, महादेव जी के न्याय या अन्य विश्वासियों के साथ पाई जाने वाली संधती का परिनाम होता है। इस भी स्थिती से गुजर रहे हैं, और चाहे वो कितनी ही कठिन क्यूं न हो, याद रखें कि महादेव जी नियंत्रण में है। आपको केवल प्रभू की स्थुती करने और महादेव जी को सब कुछ अच्छे में बदलते देखने की आवश्यक्ता है। हमारे पास एक आश्वासन है, कि जीवन के हर पहलू में हमारी चंगाई पहले ही पूरी हो चुकी है। हमें केवल इसका दावा करने की आवश्यक्ता है। प्रभू आपको अपना, अपना प्रिया कहता है। आप जिस भी पिछले दर्द और चोट से गुजरे हैं, प्रभू आपको छुडा रहा है। वो आपको एक नई शुरुआत दे रहा है, और आपको अपना बना रहा है। जब तुम जंगल में चलोगे तब महादेव जी तुम्हारा आदर करेगा। आप महादेव जी के वचन का आदर कर रहे हैं, और महादेव जी की इच्छा पूरी कर रहे हैं, इसलिए महादेव जी आपको वो देश देगा। महादेव जी का धन्यवाद करें और उन प्रतिग्याओं पर विश्वास करें जो महादेव जी ने आपको दी हैं। चिंता न करें कि महादेव जी के वच्चन को पूरा होने में बहुत अधिक समय लग रहा है, क्योंकि महादेव जी निश्चित रूप से इसे पूरा करेगा. इस अंधेरी दुनिया में रोश्नी लाने की आपकी बड़ी जिम्मिदारी है. जब आपके पास महादेव जी संसार की ज्योती आप में है, तो महादेव जी आपको महान उचायों तक उठाएंगे और जो प्रकाश आप में है, वो सब पर चमकेगा. महादेव जी आपको अपनी सत्यनिष्ठा बनाए रखने की शक्ति देने जा रहा है. हमेशा याद रखें कि आपका आशीरवाद उपर से आता है नकी आपके उपर के लोगों से इसलिए हमेशा सीधे रहकर महादेव जी को खुश करो आपके जीवन के लिए महादेव जी की योजनाए संसार की रचना के समय नीव रखे जाने से पहले ही बन चुकी है तो वे योजनाएं बहुत ही सुन्दर योजनाएं हैं जो आपको सम्रिधा करने के लिए हैं जब आप अपने काम में सीधे हैं तो महादेव जी आपकी मदद करेगा और आपकी लड़ाई लड़ेगा महादेव जी आपको खराई से चलने की बुद्धी देगा और आप जो कुछ भी करेंगे उसमें विजय, प्रावधान और महादेव जी की उपस्थिती पाएंगे आज आपके पास बड़ी जिम्मेदारियां हो सकती हैं लेकिन उन्हें पूरा करने की ताकत नहीं है लेकिन महादेव जी का अभिशेक आप पर आएगा और आपको अपने जीवन के मिशन को पूरा करने के लिए मजबूत करेगा भगवान ने पूरी दुनिया बनाई है लेकिन वो केवल अपने लोगों में ही आनंद लेते हैं क्योंकि आपने उसे स्वीकार किया है और उसके नाम पर विश्वास किया है आप उसके लोग हैं जिनसे वो प्रसन होता है हम अपने व्यवहार से ही ऐसे लोगों को जीत सकते हैं जो महादेव जी से दूर हैं हमें उनके साथ धैर्या रखना चाहिए और उन्हें महादेव जी का प्रेम दिखाना चाहिए जिसे बदलने के लिए उन्हें अनुभव करने की आवश्यक्ता है महादेव जी आज आप से वादा करता है कि वो आपके लिए एक चमतकार और अद्बुत चीज करेगा आपको केवल उस प्रभू पर विश्वास करने की आवशकता है जो आपको ये प्रतिग्या देता है अगर आप महादेव जी में विश्वास रखते हैं तो विडियो को लाइक करें महादेव जी कहते हैं मैं नहीं चाहता कि आप अपने जीवन में हो रही सभी गलत चीजों के बारे में सोचें इसके बजाए मैं चाहता हूँ कि आप मुझसे पूजा करें क्योंकि वे समस्याई टल जाएंगी और मेरी दिव्य सहायता से शीग रही विज़ई होंगी महादेव जी कहते हैं ये जानना बहुत अच्छा है कि मैं प्रतियक व्यक्ती से क्या चाहता हूँ लेकिन जिस तरह से मैं प्रतियक व्यक्ती के लिए चाहता हूँ उसे जीना जरूरी है मैं सिर्फ यह नहीं चाहता कि आप ये जाने की पाप से दूर रहना अच्छा है और मैं यहीं चाहता हूँ लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप वास्तव में इस तरह से जीए करने से कहना आसान है, लेकिन अगर आप अपना जीवन हर रोज मेरे लिए समर्पित करते हैं, तो ये किया जा सकता है मुझे तुमसे प्यार है, महादेव जी का आशीरवाद प्राप्त करने के लिए हर हर महादेव टाइप करें देनिक महादेव जी संदेशों के लिए हमारे चैनल गौड इस को सब्सक्राइब करें और आने वाले विडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी दबाएं इसे आगे देखी इस संदेश में कुछ ऐसा है जो आपकी जीवन में प्रचुरता प्रकट करने में मदद करेगा कृपिया इसे नजर अंदाज न करें